नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भारत जहां एक तरफ अपने defence designs, programme, maintenance, repair etcetera को लेकर आत्मनिर्भरता की ओर कदम बढ़ा रहा है, जिसकी वजह से हमारे जो इंपोर्ट्स हैं, हमारी जो डिपेंडेंस है दूसरे देशों पर फॉर our defence equipments, वो घट रही है। वहीं दूसरी तरफ भारत एक मार्केट या भारत एक ऐसा देश बनकर उभर रहा है जो एक्सपोर्ट भी करेगा इन डिफेंस इक्विपमेंट्स को, जो इंडिजीनियसली डिजाइंड और प्रोडक्शन जिनका यहीं पर या मैन्युफैक्चरिंग जो होगी वो भारत में ही होगी। इस संबंध में CMD of HAL, chairman and managing director of HAL ने एक बयान दिया, एक बात बताई और उन्होंने कहा कि भाई जो ASEAN कंट्रीज हैं वो फिलहाल HAL की तरफ देख रही हैं, वो इंटरेस्ट शो कर रही हैं अपने military platforms के लिए। इस संदर्भ में पहले भी कुछ न्यूज आ चुकी हैं जिसमें कि मलेशिया ने ये क्लैरिफाई किया कि उसकी टॉप चॉइस जो है उसके नए फाइटर जेट प्रोग्राम के लिए इज इंडिया तेजस एयरक्राफ्ट, जिस संबंध में भारत ने as a part of package offer किया है एमआरओ सेटअप करना, maintenance, repair and overhauling facility Malaysia में सेटअप करने की। वहीं दूसरी तरफ Philippines, which is another ASEAN country, इसने ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम को बाय करने की बात की है 375 मिलियन डॉलर्स में। और फिलीपींस या मलेशिया इकलौते ऐसे कंट्रीज नहीं है, ये दोनों केवल यही दोनों कंट्रीज नहीं है, इनके अलावा भी और साउथ एशियन कंट्रीज ने एक्सप्रेस किया है अपना interest in buying the BrahMos missile system और the military equipments including Vietnam and Thailand. तो मैं जैसे आपको बता रही थी कि ASEAN रीजन में जो कंट्रीज हैं उन्होंने इंटरेस्ट शो किया है HAL के तरफ, इस प्लेटफॉर्म की तरफ, particularly in the light combat aircraft LCA category Tejas, and दूसरा है light combat helicopters which is Dhruv. In platforms पर किस आधार पर अपने फ्लीट फ्लीट रिप्लेसमेंट रिक्वायरमेंट के लिए, फ्लीट रिप्लेसमेंट रिक्वायरमेंट, देखिए कोई भी जो फ्लीट होता है किसी भी देश के पास उसका एक शेल्फ लाइफ होती है, एक टाइम टेन्योर के लिए वो होता है, कुछ सालों बाद वो रिप्लेस होना अनिवार्य हो जाता है। In the comment section you will mention this कि कितना ईयरली कितना टाइम लगता है, कितने साल बाद फ्लीट को रिप्लेस करना आवश्यक होता है, number one. Number two, year and the the flight, कितनी वो फ्लाइट कर चुके हैं जिसके बाद फ्लीट को रिप्लेस करना होता है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। So before getting into understanding कौन सी कंट्रीज हैं जिन्होंने इंटरेस्ट शो किया है, जिसके बारे में न्यूज है, HAL के बारे में जान लेते हैं। तो HAL Hindustan Aeronautics limited, ये भारत सरकार की एक एंटरप्राइज है जो ओन करती है एरोस्पेस एंड डिफेंस इंडस्ट्री, जिसको फाउंड किया था श्री वालचंद हीराचंद ने एज हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट कंपनी 1940। 1940 में इसकी फाउंडेशन हुई थी। कंपनी स्टार्ट हुई थी in collaboration with government of Mysore, Mysore सरकार के साथ कोलैबोरेट करके स्टार्ट की गई थी। इसका उद्देश्य क्या था? To manufacture aircraft in India, Bharat में एयरक्राफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग की जाए। इसके बाद भारत सरकार ने इसके ऑपरेशंस को अपने कंट्रोल में ले लिया था 1942 में, और 1964 में Hindustan aircraft limited and aeronautics India limited को मर्ज करके बनाया गया था Hindustan Aeronautics limited, जो कि HAL, present HAL हम देखते हैं, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या था? डिजाइन करना, डेवलप करना, manufacture, repair and overhaul of aircraft, helicopter, engine etcetera, जो भी हमारे इस तरह की चीजें हैं उनका एक तरह से कंप्लीट काम करना, उसमें डिजाइनिंग भी इंक्लूड होगी, डेवलपमेंट भी इंक्लूड होगा, मैन्युफैक्चरिंग भी, रिपेयर, ओवरऑलिंग सभी इंक्लूड होगा। अभी तक इस कंपनी ने 29 एयरक्राफ्ट प्रोड्यूस किए हैं, जिसमें से 15 इंडिजीनियसली डिजाइन है, मतलब भारत में ही इनका डिजाइन भी तैयार किया गया, डेवलप भी भारत में ही किए गए हैं, तैयार भी भारत में ही हुए हैं। HAL ने कंट्रीब्यूट किया है मार्स मिशन में भी, जिसमें उसने हेल्प किया था to develop the parts of PSLV vehicle C twenty five, जिसके द्वारा ये मिशन में लॉन्च किया गया था रॉकेट, राइट। इसके साथ साथ कंपनी का मिशन क्या है? कंपनी का मिशन है सेल्फ रिलायंस को अचीव करना, कि खुद पर डिपेंडेंस हो, किसी और देश पर, किसी और ऑर्गेनाइजेशन पर या किसी और कंट्री पर बिल्कुल डिपेंडेंस ना हो in terms of designing, development, manufacturing, upgrade and maintenance of our aerospace equipments. ठीक है, अलग अलग एरियाज में डाइवर्सिफाई करके। अब भारत ASEAN रिलेशंस के बारे में भी एक बार देख लेते हैं, जान लेते हैं। तो association of South East Asian nation, जिसको ASEAN कहा जाता है, ये 10 नेशंस जो साउथ ईस्टर्न नेशंस है उनसे मिलकर बना है, जिसमें आता है Indonesia, Singapore, Philippines, Malaysia, Brunei, Thailand, Cambodia, Lao PDR, Myanmar and Vietnam. Bharat इसका हिस्सा डायरेक्टली नहीं है, it is not, India is not part of ASEAN, लेकिन इंडिया ASEAN के साथ कोलैबोरेट करके काम करता है बिकॉज ऑफ ऑब्वियसली जितने भी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं, they we share a common cultural historical ties with each other. दूसरी चीज है लिबरलाइजेशन के बाद नाइनटीज नाइनटीज में लिबरलाइजेशन के बाद भारत भी सर्च कर रहा था मार्केट के लिए, अपनी इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए, डेवलप करने के लिए, जिसमें ASEAN जो कंट्रीज है ये एक बहुत अच्छा एक अपॉर्चुनिटी भारत के लिए है डेफिनेटली। तो यहाँ पर भारत का जो फोकस होता है वो होता है इसको स्ट्रेंथन करना और अलग अलग रिलेशंस को डेवलप करना ASEAN कंट्रीज के साथ, जो कि जो चेंजिंग वर्ल्ड इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कंडीशंस है उसको सूट करे। तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि भारत अलग थलग है वहां पर, भारत उन सबको साथ लेकर या साथ में सब लोग काम करते हैं एक होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए पूरे रीजन के लिए। तो एक रीजनल कोऑपरेशन की तरह हम देख सकते हैं इसको। इंडिया की जो सर्च है इकोनॉमिक स्पेस की, उसकी वजह से एक पॉलिसी आई थी लुक ईस्ट पॉलिसी, जिसके बाद एक्ट ईस्ट पॉलिसी का भी जन्म हुआ, जिसमें हमने बहुत कुछ पढ़ा है, खैर वो for some other time we will discuss that also. चलिए इसी के बारे में अब बात करते हैं कौन कौन सी कंट्रीज इंटरेस्ट दिखा रही हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप मुझे फॉलो कर सकते हो पाथफाइंड के pathfinder के Telegram Channel पर, जहां पर आपको मेरी क्लास की वीडियोस अपडेट्स मिल जाएंगी। आप मुझे Unacademy ऐप पर भी फॉलो कर सकते हो दोस्तों। मेरी सभी क्लासेस की डिटेल्स और अपडेट्स के लिए आपको एनरोल करने के लिए सिर्फ मेरा कोड यूज करना है NDLIVE10।
Unacademy unlock twenty ninth जुलाई तक एक्सटेंड हो गया on huge demand from the learners. अभी जाइए एनरोल कीजिए with my code NDLIVE10। Now कौन कौन सी कंट्रीज चाह रही हैं, देख रही हैं, इंटरेस्ट शो कर रही हैं एलसीए में? तो HAL के CMD के द्वारा ये कहा गया है कि काफी सारी लीड्स आई हैं भारत के पास आफ्टर दी आईएएफ ने जब एलसीए तेजस को इसका डेमोन्स्ट्रेशन हुआ था सिंगापुर में फरवरी 2022 में, उसके बाद से काफी सारी कंट्रीज ने अपना इंटरेस्ट शो किया है। And according to CMD HAL उनके, अच्छा ओके, इस समय HAL के CMD कौन है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। State owned HAL is pursuing opportunities. अब हम ये कोशिश कर रहे हैं, हम परस्यू कर रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं कि कैसे हम एक्सपोर्ट के लिए आगे बढ़ सकते हैं, इसको कैसे फाइनलाइज कर सकते हैं इन सभी चीजों को, इन प्लेटफॉर्म्स के, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, जिसके लिए क्या किया जा रहा है HAL के द्वारा कि अलग-अलग जो भी इंटरनेशनल लेवल पे डिफेंस एग्जीबिशंस होती है ना ASEAN nations में, वहां पर इंडिया की HAL के द्वारा जो भी प्रोडक्ट्स हैं जैसे तेजस हो गया या ध्रुव हो गया, उनको डेमोन्स्ट्रेशन दिए जा रहे हैं, एग्जिबिट किए जा रहे हैं ताकि लोगों का इंटरेस्ट उनमें आए, वो देख पाए कि वो कितने, अ, इंपॉर्टेंट है, एफिशिएंट है। नाउ जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अभी जो प्रोडक्ट जिस फिलीपींस की जो मैं आपसे बात भी कर रही थी कि फिलीपींस पहले तो ऑब्वियसली भारत से बैटरीज ले चुका है of anti ship BrahMos missile. ना पहले एंटी शिप ब्रह्मोस मिसाइल बता देती हूँ आपको। ब्रह्मोस बैटरी का मतलब क्या होता है? बैटरी का मतलब होता है ऐसा एक कॉम्बिनेशन जिसमें एक साथ तीन मिसाइल्स होती हैं, ठीक है। तो ये फोर मोबाइल ऑटोनोमस लॉन्चर्स होते हैं, ईच विद थ्री मिसाइल्स, इनको बैटरी कहा जाता है, जो कि एक साथ में तीस सेकंड के अंदर बारह मिसाइल्स लॉन्च करने की विद इन थर्टी सेकेंड्स क्षमता रखते हैं। तो ये फिलीपींस ने ये लिया है भारत से। अब फिलीपींस आगे अपग्रेड करना चाह रहा है अपना military aircraft fleet with LCA and advance light helicopter and light combat helicopters from HAL. ये भी कोशिश की जाए, फिलीपींस इसके लिए भी देख रहा है हमारी तरफ। To help in the export of these platforms एक एमओयू जो है वो ऑलरेडी रखा गया है बीच में, अ, HAL और फिलीपीन के बीच में, सरकार के बीच में। Let's see where when it finalises. इसके साथ साथ कुछ डिप्लोमेटिक रिसोर्सेज ने ये भी बताया कि फिलहाल फिलीपींस जो है वो एक्टिवली हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट्स को मॉडर्नाइज करने में लगा हुआ है अपने एयरफोर्स के। For the simple reason, I think platform पर एक, अ, वीडियो इसके लिए है भी जहां पर फिलीपींस और China conflict in the South China Sea बताया था हमने, हमारे चैनल पर एक, अ, वीडियो होगा इससे संबंध में। तो जहां चाइना एक तरफ कंटिन्यूस बुली कर रहा है, टैक्टिक्स दिखा रहा है वेस्ट फिलीपींस सी में, फिलीपींस अब उसको अपना इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन मानता है, तो उसको मीट करने के लिए या उसको उसके अगेंस्ट एक तरह से अपना रेजिस्टेंस तैयार करने के लिए फिलीपींस अपना पूरा जो फ्लीट है, एयरफोर्स फ्लीट है, उसको अपग्रेड करने की कोशिश कर रहा है, जिसके लिए उसने ब्रह्मोस की जो मिसाइल्स हैं, एंटी टैंक मिसाइल्स हैं, वो भी लिए हैं। साथ में अब वो हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट्स को भी मॉडर्नाइज करने, मतलब अपग्रेड करने की कोशिश कर रहा है। तो ये इंटरेस्ट एरियाज हैं जिसकी वजह से these countries are coming towards India, correct.
According to the reports, the ASEAN countries ये कोशिश कर रही हैं, they are like keen to procure a big number of ALH from HAL to replace its aging helicopter fleet. ये जो कंट्री, मतलब this we are talking about Philippines here. Philippine कोशिश कर रही है कि जो भी उनका एजिंग हेलीकॉप्टर फ्लीट है, जैसा कि मैंने आपसे क्वेश्चन भी पूछा था, उसको रिप्लेस किया जाए by ALH from HAL. Negotiation चल रही है और डील बहुत जल्दी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसको क्लोज किया जाएगा बिटवीन HAL एंड फिलीपींस का जो प्रोग्राम है वहां पर। नाउ ALH और LCA के बारे में देख लेते हैं। ALH एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर्स या ALH ध्रुव, ये क्या है कि इंडिजीनियसली मतलब भारत में ही डेवलप्ड यूटिलिटी एयरक्राफ्ट है HAL का, with twin engine, multi role and multi mission new generation helicopter है ये। तो काफी ज्यादा upgraded advance kind of helicopter it is. It belongs to 5.5 ton weight class, 5.5 ton weight class category में बिलोंग करता है और इसको डिप्लॉय किया जा सकता है अलग-अलग मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए। फिलीपींस के अलावा मलेशिया भी एक दूसरा ASEAN कंट्री है जो इस समय एक डील क्लोज करने की कोशिश कर रहा है। ये उम्मीद की जा रही है सितंबर 2022 तक ये डील क्लोज हो जाएगी। LCA के बारे में बात करें तो LCA में तेजस के बारे में हम सभी एक्चुअली जानते भी हैं। ये एयरक्राफ्ट भी डिजाइन और डेवलप किया गया है भारत के द्वारा, इंडिजीनियसली डेवलप्ड एंड डिजाइन है ये भी, and is built by HAL. ये highly agile multi role supersonic fighter aircraft है, agile, supremely fast, quick, all right. और इसके पास इसमें सिंगल इंजन है एंड इसकी जो कैपेबिलिटी है it is to operate in high threat air environment, मतलब हाई थ्रेट एयर एनवायरनमेंट होगा उसमें भी ये ऑपरेट कर सकता है। तो ये किसी भी देश की डिफेंस जो एयरफोर्स है उसको स्ट्रेंथन करने में सक्षम एयरक्राफ्ट है, जिसके लिए Philippines, Malaysia, they are looking towards India. Now बातें इस संबंध में चल रही हैं अलग-अलग कंट्रीज से इन दिस रीजन। किसके लिए? एक तो ये चल रहा है कि क्लोज की जाए डील और ये जो हमारे तेजस हैं या ध्रुव हैं इनको एक्सपोर्ट करना शुरू करे भारत। साथ में we are also planning to set up and maintenance, repair and overhauling facility in these countries. ना केवल हम प्रोडक्ट्स बेचने की बात कर रहे हैं, मतलब जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं उनको एक्सपोर्ट करने की बात कर रहे हैं, बल्कि उनके मेंटेनेंस के लिए अपनी यूनिट्स भी वहां पर स्टैब्लिश करने की बात कर रहे हैं, फैसिलिटी को स्टैब्लिश करने की बात कर रहे हैं, जिससे फ्यूचर में ये सर्विस प्रोवाइड कर सकता है किसी भी मिलिट्री या सिविल एयरक्राफ्ट के मेंटेनेंस में, रिपेयर में, ओवरहॉल में। तो एक तरह से प्रेजेंस बढ़ जाएगा भारत की, और भारत की जो, अम, एक इम्पोर्टेंस है in the defence sector, that will definitely definitely be will be increasing. आप क्या सोचते हैं इसके बारे में मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों।
कमेंट जरूर कीजिएगा, क्वेश्चन के आंसर जरूर दी-, दिया कीजिए, ठीक है। चलिए UPSC CSE notes की बात करूँ तो क्या नया है, कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज है हर टॉपिक की, मेंस क्वेश्चंस को इसमें इंटीग्रेट किया गया है, पीवाईक्यूज को, टाइमलाइंस, माइंड मैप्स है, कॉन्टेम्प्रेरी इश्यूज को यहाँ पर कवर किया गया है। सीएसई अश्योर जहाँ पर दो साल के Subscription पर आपको मिल रहा है, दो साल या उससे ऊपर के Subscription पर Unacademy free one year extension आपको दे रहा है। अभी जाकर एनरोल कीजिए with my code NDLIVE10। Why Unacademy? Unacademy gives you a lot of benefits along with the results that, that we are producing year after year. अभी अगर आप Subscription लेना चाहते हैं तो आपके पास जीरो परसेंट ई एम आई का ऑप्शन भी अवेलेबल है लोन फैसिलिटी के लिए platform पर। Legends wisdom series already platform पर शुरू हो चुकी है, जहां पर Unacademy के दिग्गज, the top educators, they have come up with a solution, with a guide. एक तरह से आपको बताएंगे कि आपके अंदर कौन सी क्वालिटी, कौन सी चीजें होनी चाहिए जिससे कि हम अचीव कर सकते हैं अपने टारगेट को। And they will be talking about topics like consistency, habits, attitude, learning from failures, etcetera. Batches अट्ठाईस जुलाई से स्टार्ट हो रहे हैं, अभी जाइए एनरोल कीजिए with my code NDLIVE10. So that's it from my side. Do not forget to give answers to the question that I have asked you. दो क्वेश्चन पूछे हैं, CMD कौन है HAL के, वो आपको मुझे बताना है, करंट CMD कौन है। दूसरा मैंने आपसे पूछा है कि फ्लीट जो रिप्लेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है, जो फ्लीट रिप्लेस किया जाता है, वो कितने ड्यूरेशन के बाद, ईयरली कितने ड्यूरेशन के बाद, और फ्लाइट कितने किलोमीटर्स की फ्लाइट उसकी हो चुकी हो उसके बाद उसको रिप्लेस किया जाता है, ठीक है। Don't forget to like, share and subscribe to the channel. और अगर सेशन पसंद आया हो तो कमेंट सेक्शन में NDLIVE10 लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। That's it from my side. God bless you. Take care.